नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला, आप देख रहे हैं Digital Advice. शाम के सात बज चुके हैं और समय हो गया है ccc online test का। तो ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ जाइए। जो लोग जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको ccc से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, examination date, admit card, result, certificate, जो भी अपडेट आएगा वो अपडेट आपको मिलता रहेगा। साथ ही साथ Digital Advice बहुत ही जल्द कुछ नए कोर्सेज और नई चीजें लॉन्च करेगा, तो उनकी जानकारी भी आपको मिलती रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। और ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं और फिर से आ सकते हैं, और इस टेस्ट को हम लोग फटाफट खत्म करेंगे। आप कमेंट या चैट में राइट आंसर क्या कर सकते हैं, दे सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इक्वल टू फ्लोर 8.65, 1 का रिजल्ट क्या होगा? A option 8, B option 8.60, C option 8.50, D option none of the above. 5 seconds हैं, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। ठीक है, और आपके एग्जाम में कैलसी के फंक्शन से रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा कम से कम, ठीक है, और मैक्सिमम 3-4 क्वेश्चन भी फंक्शन से रिलेटेड आ सकते हैं आपके एग्जाम में। इसका जो राइट आंसर होगा, कुछ लोगों का चैट में आने लगा है, बिल्कुल ए ऑप्शन होगा, 8 होगा। ठीक है, फ्लोर वह फंक्शन होता है जो डेसिमल की बाद की वैल्यू को हटा देता है, ठीक है, मतलब डिक्रीज कर देता है, कम कर देता है। ठीक है, मान लीजिए मैं किसी शॉप पर गया, मुझे आठ रुपए पैंसठ पैसे देने थे, शॉपकीपर ने क्या किया, मुझे पैंसठ पैसे छोड़ दिए और मैंने आठ रुपए का क्या कर दिया, पेमेंट कर दिया। तो यहां पर ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं, इक्वल टू सीलिंग 4.56, 1 का रिजल्ट क्या होगा? A option 4, B option 5, C option 4.6, D option 4.5। 5 second का टाइम रहेगा, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, बहुत बढ़िया, गुड। तो कुछ लोगों का चैट में राइट आंसर आने लगा है, बिल्कुल। तो फ्लोर और सीलिंग एक दूसरे के अपोजिट हैं, क्या हैं, एक दूसरे के अपोजिट हैं, ध्यान रखिएगा। फ्लोर चीजों को घटा देता है जबकि सीलिंग क्या करता है, बढ़ा देता है। इस बार मैं शॉपकीपर के पास गया, बिल बना था 4.56 मतलब चार रुपए छप्पन पैसे का, तो उसने क्या किया भैया, 5 रुपए ले लिए। ठीक है, तो सीलिंग बढ़ा देता है, फ्लोर घटा देता है, इसलिए इसका बी ऑप्शन क्या होगा, राइट होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। पहले सर्च, पहले सर्च इंजन का क्या नाम है? A option Google, B option Yahoo, C option Archie, D option Bing. बहुत बार आया है और इजी है, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा आर्ची, ठीक है। पहले जो सर्च इंजन का नाम था वो था आर्ची, ठीक है। आर्ची पहले सर्च इंजन का क्या था नाम था, सभी को पता है। काफी लोगों का चैट में राइट आंसर आने लगा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। पहला ग्राफिकल ब्राउजर कौन सा है? A option Mosaic, B option Netscape, C option L Y N X, D option Google Chrome. Five seconds हैं और ये क्वेश्चन भी बहुत बार आया है। गुड, बहुत बढ़िया, बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा ए होगा, मोजिक है, ठीक है। पहला ग्राफिकल जो ब्राउजर था वो मोजिक था। पहला टेक्स्ट बेस्ड ब्राउजर पूछेंगे तो ध्यान रखिएगा L Y N X Linux था। पहला text based browser L Y N X Linux और पहला ग्राफिकल ब्राउजर जो था वो हमारा मोज़ेक था। ए ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। आईओटी में टी का क्या मतलब है? A option thread, B option threat, C option things, D option none of the above. Five seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया, चैट में राइट आंसर आने लगा है। तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा ये आपका होगा थिंग्स, ठीक है। आईओटी में टी का मतलब क्या होता है? थिंग्स। ये भी ध्यान रखिएगा, बहुत बार पूछा गया, ये भी आपके एग्जाम में क्या किया गया है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। आईओटी में टी का मतलब क्या होता है? थिंग्स होता है, ठीक है, याद रखिएगा। और फुल फॉर्म क्या होता है? Internet of things. Internet of things IoT का क्या होता है? फुल फॉर्म होता है, ठीक है। क्या होता है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स आईओटी का फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। Libre Office में कैलसी के पहले सेल का एड्रेस होता है? A option A J one, B option B A one, C option A one, D option B J one. Five second से बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, बहुत बढ़िया, बिल्कुल जो इसका राइट आंसर होगा, काफी लोगों का चैट में राइट आंसर आने लगा है, तो बिल्कुल जो इसका राइट आंसर होगा ये आपका होगा सी ए वन, ठीक है। Libre Office में कैलसी में क्या होता है, पहले सेल का एड्रेस क्या होता है, ए वन होता है, सी ऑप्शन यहां पर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। लाइनक्स क्या है? A option application software, B option utility software, C option operating system, D option none of the above. Five seconds है। गुड, बहुत बढ़िया, बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, ठीक है। लाइनक्स क्या है? हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है, सी ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। वेब ब्राउजर में न्यू टैब की शॉर्टकट की होती है? A option control plus F, B option control plus K, C option control plus T, D option control plus J. Five seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा सी होगा, कंट्रोल प्लस टी, ठीक है।
कंट्रोल प्लस टी इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा। काफी लोगों का चैट में राइट आंसर आने लगा है। वेब ब्राउजर में न्यू टैब की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस टी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 बहुत बार पूछा गया है, आई ट्रिपल ई आठ सौ दो पॉइंट ग्यारह किसको रिप्रेजेंट करता है? A option MAN, B option WAN, C option WiFi, D option all of the above. तो ध्यान रखिएगा आठ आई ट्रिपल ई आठ सौ दो पॉइंट ग्यारह वाईफाई को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। और वाईफाई का फुल फॉर्म जो होता है वायरलेस फिडेलिटी होता है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा, ठीक है। Next question number 10, Libre Office में कैल्सी में कितनी रोज होती हैं? A option 64,000, B option 1,32,000, C option 32,000, D option 10,48,576। बहुत बार पूछा गया है और इजी है, राइट आंसर होगा 10,48,576 रोज होती हैं कैल्सी की एक शीट पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं। Libre Office में कैल्सी में डेट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? A option control plus semicolon, B option control plus D, C option control plus L, D option control plus T. 5 seconds हैं। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ए होगा कंट्रोल प्लस सेमीकॉलन, ठीक है। जब भी हमें डेट इंसर्ट करनी होगी तो कंट्रोल प्लस सेमीकॉलन हम प्रेस करेंगे, हमारे उस सेल में क्या होगी, डेट इंसर्ट होकर आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 की बात करते हैं। Libre Office में मैथ फॉर्मूला का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? A option dot ODT, B option dot ODS, C option dot ODF, D option dot ODM. बहुत बढ़िया है, एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा Libre Office के फाइल एक्सटेंशन से, ठीक है। इसका जो राइट आंसर होगा सी होगा, डॉट ओडीएफ होगा। Libre Office में मैथ फॉर्मूला का जो फाइल एक्सटेंशन होता है वो डॉट ओडीएफ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 की बात करते हैं। ओपन प्रोग्राम्स के बीच एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम पर जाने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे? A option alt plus tab, B option control plus tab, C option shift plus tab, D option none of the above. 5 second से बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, और लगातार स्टूडेंट सेट में राइट आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, बिल्कुल ऐसे प्रिपरेशन करते रहिए, चीजों को याद करते रहिए और बुक से भी क्या करते रहिए, पढ़ते रहिए, क्योंकि हमें 100% पेपर क्लियर करना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, ठीक है। और 11 जुलाई को टेंटेटिव डेट है, मतलब 11 से हो सकता है, लेकिन पॉसिबिलिटी है भी 100% नहीं है जब तक आपके एडमिट कार्ड नहीं आ जाते, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ये ए होगा, कंट्रोल आल्ट प्लस टैब, ठीक है। ओपन प्रोग्राम्स के बीच यदि हमें क्या करना है, स्विच करना है, तो आल्ट प्लस टैब क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, इंप्रेस में स्लाइड शो के समय स्लाइड का सीक्वेंस बदल सकते हैं। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है और दिमाग में बिल्कुल इसको याद कर लीजिएगा, फॉल्स होगा। जब भी आप प्रेजेंटेशन दे रहे होंगे, ठीक है, स्लाइड शो चल रहा होगा, उस समय आप स्लाइड के सीक्वेंस को चेंज नहीं कर सकते। मैं रिपीट कर रहा हूं, जब भी स्लाइड शो चल रहा होगा आप स्लाइड के सीक्वेंस को चेंज नहीं कर पाएंगे, याद रखिएगा। इन्होंने बोला है बदल सकता है, इसलिए ये क्या होगा, फॉल्स होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 की बात करते हैं, फटाफट खत्म कर रहा हूं, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सा अलाइनमेंट कैल्सी में नहीं होता है? A option left, B option centre, C option right, D option justify. अच्छा क्वेश्चन है, आया है लगातार, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये जस्टिफाई होगा। क्या होगा? जस्टिफाई होगा, ठीक है। कैल्सी में जस्टिफाई अलाइनमेंट नहीं होता है। कौन सा अलाइनमेंट नहीं होता है? जस्टिफाई अलाइनमेंट नहीं होता है, ठीक है। डी ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, कैल्सी में रैप टेक्स्ट का प्रयोग करने पर एक ही सेल में टेक्स्ट मल्टीपल लाइन में लिख जाता है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स, 5 सेकंड्स है। और आ चुका है, ये भी आ चुका है भैया, ठीक है। सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए बिल्कुल, ठीक है। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा ट्रू होगा, ठीक है। कैल्सी में रैप टेक्स्ट का प्रयोग करने पर एक ही सेल में टेक्स्ट मल्टीपल लाइन में लिख जाता है, ये सत्य होगा, ठीक है। जब भी आप रैप टेक्स्ट लगा देंगे तो जो टेक्स्ट लिखा होगा सेल में वो मल्टीपल लाइन में लिख जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, कैल्सी में ऑटोफिल का प्रयोग करके लिख सकते हैं। A option week days, B option month name, C option series, D option all of the above. बढ़िया क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये ऑल ऑफ द अबव होगा, ठीक है। ऑटोफिल का प्रयोग करके आप वीक डेज, मंथ, सीरीज, ठीक है, ये सब क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो यहां पर all of the above right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, ARPANET पहला नेटवर्क है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये ट्रू होगा, ठीक है। आरपानेट क्या था? पहला नेटवर्क था, इस पॉइंट को भी याद रखेगा। Next question number 19, VDU stands for A option visual display unit, B option video display unit, C option video diode unit, D option none of the above. 5 seconds हैं, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा विजुअल डिस्प्ले होगा। VDU visual display unit, VDU का फुल फॉर्म होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं, राइटर डेटाबेस सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स, 5 सेकंड्स है, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। तब तक मैं आपको दो तीन चीजें बता दूं। पहला तो एक हमारी साइट लॉन्च हुई है फ्लिप कलेक्शन डॉट कॉम, जहां पर जाकर आप शॉपिंग कर सकते हैं, ठीक है। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। और वीडियो कैसा लगा और कोई सजेशन हो तो आप उसके लिए बिल्कुल क्या कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन हो तो उसको भी आप कमेंट कर सकते हैं, हमारी टीम द्वारा जल्दी से जल्दी आपको रिस्पॉन्स दिया जाएगा। और इसका जो राइट आंसर होगा, काफी सारे स्टूडेंट्स ने चैट में दे दिया, बिल्कुल ये फॉल्स होगा, ठीक है। राइटर डेटाबेस सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं है, जबकि टेक्स्ट एडिटर है। यहां पे बोला है डेटाबेस सॉफ्टवेयर है, इसलिए ये क्या होगा, फॉल्स होगा, ठीक है। तो ये थे आज के 20 क्वेश्चंस। मिलते हैं कल नए 20 क्वेश्चंस के साथ जो इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में आ सकते हैं। गुड बाय, प्रिपरेशन करते रहिए।